हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study our life में। तो ये हमारा ghatnachakr gs pointer के बुक से 2022 का एडिशन है, जिसमें हमने economics स्टार्ट किया था। economics का हमारा part एट तक वीडियो अपलोड हो चुका था, जिसे लास्ट वीडियो जो हमने करवाया था वो हमारा वहाँ से विविध स्टार्ट होने वाला था, लेकिन वो पेज जो है वहाँ से रिपीटेड पेज था, इसके लिए हमें वो स्किप करना पड़ेगा क्योंकि वो हम करवा चुके थे। जो विविध वहाँ पे दिया हुआ विविध हम पहले ही ऑलरेडी दूसरे वीडियो में करवा चुके थे, तो उस पेज को हमको स्किप करना पड़ा। और उसके बाद स्किप करने के बाद ये टॉपिक हमारा आ रहा है भारत का नगरीकरण। तो आज से हम इसे शुरू करते हैं। दो तीन वीडियो और आएगा, इसके बाद समाप्त हो जाएगा। और इसके साथ साथ हमारा Bpsc का भी प्रैक्टिस सेट चल रहा है अभी, फिर bihar fireman के लिए भी प्रैक्टिस सेट चल रहा है, तो आप लोग उसे भी ज्वाइन करें और उसे भी प्यार दें, अपना सपोर्ट करें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले है कथन दिया हुआ है कि ग्रामीण जनसंख्या खुले में शौच करना अपने स्वास्थ्य के लिए खतरा नहीं मानती है, और कारण दिया है कि पवित्रता एवं अपवित्रता से जुड़े सामाजिक संस्कृति मानदंडों ने लोगों को घर में शौचालय निर्माण से रोका है। तो इसमें ए आर दोनों सत्य है, लेकिन आर जो है ए का सही व्याख्या नहीं करता है। अगला है एक नगर किसी ग्राम से भिन्न होता है क्रमशः सामाजिक मूल्यों, पारिवारिक संरचना, रहन सहन के तरीके, आर्थिक क्रियाकलापों के संदर्भ से। उसके बाद है शहरी वृद्धि सूचक, ये जो है कुल शहरी जनसंख्या में बढ़ोतरी का और शहरी केंद्रों की संख्या में वृद्धि का, देश की कुल जनसंख्या में वृद्धि का तथा शहरी क्षेत्रों में आय वृद्धि का, इसे शहरी वृद्धि सूचक कहते हैं। टीके ओमन ने नगरीय परिवारों का अंतर बताया कि आय के साधन तथा उभरते हुए या बदलते हुए मूल्यों के प्रतिमान, सत्ता की संरचना तथा नगरीय सामाजिक वातावरण तथा सामाजिक परिस्थिति के आधार पर। उसके बाद है जनसंख्या। जनसंख्या के जिस अंग को समावेशी विकास के कार्यक्रम में सम्मिलित नहीं किया जाता है वो अर्ध शहरी क्षेत्रों में रहने वाले व्यक्ति हैं। भारत में मध्यम नगरीकरण की अवस्था से विशेषित है 1931 से 1961 का समय। फिर कथन और कारण है। कथन में दिया है भारत में नगरीकरण का स्तर चीन से काफी नीचा है, और कारण वही दिया है कि भारत नगर का कम नियोजित है। तो ए आर क्या है, दोनों सही है, और आर जो है ए का सही व्याख्या नहीं है। फिर कथन दिया है कि भारत में वर्ष 2001 के पश्चात शहरीकरण में तीव्र वृद्धि हुई, और कारण दिया है कि भारत में मोबाइल संप्रेषण के क्षेत्र में क्रांति हो रही है। तो इस दोनों में जो है ए आर दोनों सही है, लेकिन आर जो है ए की व्याख्या नहीं करता है। अगला क्वेश्चन है भारत में शहरीकरण के संबंध में सही कथन नहीं है कि भारत के सभी क्षेत्रों का शहरीकरण सर्वथा समान रूप से हुआ है, ये कथन सही नहीं है।
अगला है, अधिवास को नगरीय केंद्र परिभाषित करने के लिए स्वीकार किया गया है जनसंख्या आकार, जनसंख्या घनत्व तथा व्यावसायिक संरचना पर। भारत में नगरीकरण से जन्म और मृत्यु दोनों घटी है। 2011 के जनगणना के आधार पर सही सुमेलित है, प्रकृति और राज्य दिया हुआ है। तो सर्वाधिक शहरी राज्य गोवा है, अधिकतम शहरी आबादी वाला राज्य महाराष्ट्र है, अधिकतम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य दिल्ली है, सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य अरुणाचल प्रदेश है। और भारत में नगरीय केंद्र को वर्गीकृत संख्या पूछा जाए तो छः है। नगरीय भारत का विस्तार एक प्लेटफॉर्म है औद्योगिक विकास का, आधुनिक सेवा क्षेत्र के विकास का तथा परिष्कृत आय अवसरों के निर्माण का। भारत के दो नगरीय केंद्र जो विश्व के सबसे अधिक जनसंख्या वाले दस शहरों में से एक है वो है मुंबई तथा दिल्ली। मुंबई, कोलकाता, चेन्नई, दिल्ली महानगरों में से लिंगानुपात अधिकतम है चेन्नई का जो नौ सौ पचासी है। 2011 के जनगणना के अनुसार भारत में जनगणना भारत में जनगणना नगरों की कुल संख्या अड़तीस सौ बिरानवे है। जनगणना 2011 के अनुसार भारत में नगरीय जनसंख्या प्रतिशत की बात करें तो three point one three one thirty one point one प्रतिशत है। भारत में शहरों में रहने वाले लोगों की संख्या लगभग सैंतीस पॉइंट सात करोड़ है और 2011 के जनगणना के अनुसार भारत में जिले हैं 640। भारत की कुल नगरीय जनसंख्या 2011 में 10 लाख ही नगरों का प्रतिशत योगदान है 46.6 प्रतिशत। 2011 के जनगणना के अनुसार भारत के प्रथम वर्ग के नगरों का योगदान कुल नगरीय जनसंख्या में है लगभग 70 प्रतिशत। अगला है कि भारत के उत्तरी शहरों में सामान्यतः असंतुलित लिंगानुपात मिलता है। सेकेंड है, पश्चिमी शहर में केंद्रीकरण के विपरीत पूर्वी शहर बिखरे हुए हैं। तीसरा है, दक्षिण में श्रम शक्ति में महिलाओं की ईसाइयों की लघु संख्या तथा उच्च शिक्षा दर के कारण बृहत्तर भागीदारी है। और चौथा दिया है कि पश्चिमी शहरों में ग्रामीण क्षेत्रों से लघुत्तर प्रव्रजन होता है। तो उपयुक्त कथन में जो सही है आपका वो एक, दो और तीन ही सही है। एक, भारत के उत्तरी शहरों में सामान्यतः असंतुलित लिंगानुपात मिलता है। दो सही है, पश्चिमी शहरों के केंद्रीकरण के विपरीत पूर्वी शहर में बिखरे हुए हैं। और चौथा सही है कि पश्चिम शहरों में ग्रामीण क्षेत्रों के लघुत्तर प्रव्रजन होता है। अगला है 2011 के जनगणना के अनुसार 10 लाख जनसंख्या वाले नगरों की सर्वाधिक संख्या उत्तर प्रदेश, केरल दोनों में है, साथ साथ है। 2011 के जनगणना के अनुसार 10 लाख ही प्लस के नगरीय समूह नहीं है, वो है उड़ीसा में। भारत एक चौथाई से अधिक नगरीय जनसंख्या जिन दो राज्यों में निवास करती है वो है महाराष्ट्र और उत्तर प्रदेश।
2011 के जनगणना के अनुसार सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाला देश तीन राज्य है, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु। भारत का सर्वाधिक नगरीकृत राज्य गोवा है 62.2 प्रतिशत। 2011 के जनगणना के अनुसार नगरीय जनसंख्या के संदर्भ में निम्न राज्यों का आरोही क्रम पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र है। भारत के सर्वाधिक नगरीकृत पांच राज्य है गोवा 62.2 प्रतिशत, मिजोरम 52.1 प्रतिशत, तमिलनाडु 48.4 प्रतिशत, केरल सैंतालीस पॉइंट सात प्रतिशत, महाराष्ट्र पैंतालीस पॉइंट दो प्रतिशत के साथ। ये पांच नगरीकृत राज्य हैं सर्वाधिक नगरीकृत। उसके बाद है कि भारत में सबसे कम नगरीय जनसंख्या वाला राज्य सिक्किम है। 2011 के जनगणना के अनुसार ग्रामीण जनसंख्या का सबसे अधिक अनुपात हिमाचल प्रदेश 90 प्रतिशत है। भारत के स्थल अवरुद्ध राज्यों हरियाणा, जम्मू कश्मीर, पंजाब तथा मध्य प्रदेश में से 2011 की जनगणना के अनुसार नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत सर्वाधिक है पंजाब में। नगरीकृत सॉरी नगरीकरण की दृष्टि से भारत है एक मध्यम निम्न नगरीकृत देश। कथन कारण दिया है, कथन ए में है भारत में नगरीय जन नगरीय गरीबी की जड़ें ग्रामीण क्षेत्रों में निहित है और कारण दिया है ग्रामीण क्षेत्रों में शिक्षा का स्तर नीचा है। तो ए आर दोनों सही है और आर जो है एक ही सही व्याख्या भी है। नेक्स्ट है कि जनसंख्या के व्यावसायिक ढांचों को व्यक्त करता है विभिन्न व्यवसायों में कार्यकारी जनसंख्या का वितरण। 2011 के जनगणना के अनुसार भारत में 10 लाख ही नगरों की संख्या तिरपन है। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में तिरपन दस लाख ही जनसंख्या वाले नगर हैं जिनमें उत्तर प्रदेश सात हैं। भारत की जनगणना 2011 के अनुसार देश के मिलियन नगरों की सूची में अंतिम स्थान पे है वो है कोटा। भारत के 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या नगरीय युग्म दर्शाती है मुंबई एवं दिल्ली को। उत्तर प्रदेश के निम्न दस लाख नगरों की उनकी जनसंख्या आकार के आरोही क्रम जो है वो इलाहाबाद, फिर लखनऊ, फिर आगरा, फिर मेरठ, ये उसका अवरोही क्रम है, सॉरी आरोही क्रम में है। 2011 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद, इलाहाबाद, गाजियाबाद, लखनऊ जनपदों का सही अवरोही क्रम है इलाहाबाद, मुरादाबाद, गाजियाबाद और लखनऊ। नगरीय अवस्थापना में पेयजल, आवासन, स्वच्छता तथा परिवहन में से एक सम्मिलित नहीं है, वो है आवासन। भारत की जनगणना के द्वारा लघु नगरों की श्रेणी में सम्मिलित किए जाते हैं वर्ग चार, पाँच और छः। 2011 की जनगणना में फोटो, उंगली के निशान और आंख की पुतली के प्रतिचित्रण के लिए किसी व्यक्ति की न्यूनतम आयु पंद्रह वर्ष होनी चाहिए।
2011 के अंतिम आंकड़े के अनुसार चंडीगढ़, दमन एवं द्वीप, दिल्ली तथा लक्षद्वीप नगरीयकरण के स्तर से सही अवरोही क्रम है। दिल्ली का संतानवे पॉइंट पाँच प्रतिशत, चंडीगढ़ संतानवे पॉइंट तीन प्रतिशत, लक्षद्वीप अठहत्तर पॉइंट एक प्रतिशत, दमन द्वीप पचहत्तर पॉइंट दो प्रतिशत। नेक्स्ट है दादर और नगर हवेली, दमन एवं द्वीप, लक्षद्वीप तथा पुडुचेरी में से 2011 की जनगणना के अनुसार ग्रामों की संख्या न्यूनतम है, वो है दमन एवं द्वीप में। अगला है भारत की नगरीय जनसंख्या की दशकीय वृद्धि दर उच्चतम थी 1971 से 1981 में। नगरीय गलियारा संबंधित है नगरीय क्रियाकलापों को विस्तार देने से। नगरीकरण का कारण है ग्रामीण नगरीकरण असंतुलन, ग्रामीण क्षेत्रों में नौकरी के अवसरों की कमी, कृषि भूमि की न बढ़ सकने वाली प्रकृति तथा नगरों की चुंबकीय विशेषता, ये नगरीकरण का कारण है। नेक्स्ट है कि ग्रामीण से नगरीय क्षेत्रों में प्रवास की ऊंची दर, शहरों में शैक्षणिक संस्थाओं की बढ़ती संख्या, औद्योगिकरण की ऊंची दर, ग्रामीण क्षेत्रों में ऊंचा जीवन स्तर, यह उपयुक्त कथनों में नगरीकरण के कारण के संबंध में सत्य कथन है। कथन एक, दो और तीन सही है। ग्रामीण क्षेत्रों में ऊंचा जीवन स्तर ये गलत है। कथन दिया है ए में कि भारत में नगरीकरण एवं औद्योगिकरण की वृद्धि के साथ अपराधों में वृद्धि हुई है और कारण दिया है औद्योगिक नगरी नगरीय अर्थव्यवस्था परिवार एवं सांस्कृतिक अवस्था का कारण है। तो ए आर दोनों सही है और आर ए का सही व्याख्या भी है। बढ़ता हुआ नगरीकरण उत्पन्न करता है मेट्रोपॉलिटन नगरों की मलिन बस्ती जनसंख्या में वृद्धि, बड़े नगरीय केंद्रों में जनसंख्या का बढ़ता संकेंद्रण तथा नगरीय क्षेत्रों में सेवाओं की मात्रा तथा गुणवत्ता में तेजी से गिरावट को नगरीकरण बढ़ता हुआ नगरीकरण उत्पन्न करता है। मालिन बस्ती में रहने वाले जनसंख्या प्रतिशत मुंबई में सबसे ज़्यादा है और 2011 के जनगणना के अनुसार सर्वाधिक स्लम प्रतिवेदित नगरों की संख्या की दृष्टि से शीर्ष पांच राज्य या केंद्रशासित प्रदेश को अगर अवरोही क्रम में रखा जाए तो पहले स्थान पर तमिलनाडु है 507, फिर मध्य प्रदेश 303, उत्तर प्रदेश दो सौ तिरानवे, कर्नाटक 206 और महाराष्ट्र एक सौ नवासी। शहरी अधोसंरचना के विकास के लिए घोषित की गई नई योजना है Swachh Bharat mission, heritage city development and augmentation योजना तथा स्मार्ट सिटी योजना। ये जो है शहरी अधोसंरचना के विकास के लिए योजनाएं बनाया गया है। राष्ट्रीय नगरीय पुनर्नवीकरण मिशन जोड़ा गया जवाहरलाल नेहरू के नाम से। J N N U R M योजना का संबंध नहीं था शहरी विद्युतीकरण से।
J N N U R M का संबंध शहरी अधोसंरचना सुधार करने से है। नेक्स्ट है स्मार्ट सिटीज मिशन में जल तथा मलजल यानी सीवरेज का वित्तपोषण वित्तपोषण जिस राजस्व से होगा वह संपत्ति कर है। आगे देखते हैं। अब अगला टॉपिक है हमारा विश्व जनसंख्या एवं नगरीकरण। तो पहले अभी हम पढ़े थे भारत के बारे में, अब हम विश्व के बारे में। तो अमेरिकी think tank world population review तथा विश्व बैंक द्वारा जारी आंकड़े के अनुसार 2019 में भारत की जीडीपी थी लगभग 209 लाख करोड़ और 2019 में जीडीपी के संदर्भ में विश्व की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था भारत की है। दिसंबर 2018 तक आंकड़े के अनुसार वैश्विक स्तर पर सर्वाधिक भारतीय आबादी संयुक्त अरब अमीरात में है। नगरीय पंजीकरण प्रणाली सीआरएस के अंतर्गत देश में जन्म तथा मृत्यु की घटना को रजिस्ट्रेशन कराने के कानूनी रूप से अनिवार्य है 21 दिन के अंदर करवा लेना। राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण फाइव उच्च रक्तचाप, मधुमेह, एचआईवी परीक्षण तथा मृत्यु का पंजीकरण में से सम्मिलित नहीं करता है एचआईवी परीक्षण को। वर्ल्ड पॉपुलेशन प्रोस्पेक्टस 2019 के अनुसार 2019 में विश्व की कुल जनसंख्या 7.7 मिलियन बिलियन अनुमानित है और विश्व की जनसंख्या वर्ष 2030, 2050 और दो इक्कीस सौ वर्ष तक बढ़ हो जाने की पूरा अनुमान है। तो यह जो है 8.5 बिलियन, 9.7 बिलियन और 10.9 बिलियन बढ़ते जाएगा वर्ष के हिसाब से। और 2019 में भारत एवं चीन की जनसंख्या अनुमानित है 1.37 बिलियन तथा 1.43 बिलियन। नेक्स्ट है रिवीजन ऑफ वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन 2018 के अनुसार विश्व की 55.3 प्रतिशत जनसंख्या शहरों में निर्वासित है और वर्ष 2050 तक शहरों में निवास करने वाली जनसंख्या होगी अड़सठ प्रतिशत। वर्ल्ड सिटीज रिपोर्ट 2020 के अनुसार उत्तरी अमेरिका में बिरासी पॉइंट छः प्रतिशत, लैटिन अमेरिका और कैरेबियन में इक्कीस इक्कीस सॉरी इक्यासी पॉइंट दो प्रतिशत, यूरोप में चौहत्तर पॉइंट नौ प्रतिशत आबादी शहरों में निवास करती है। एशिया में शहरीकरण का स्तर इक्यावन पॉइंट एक प्रतिशत है। वर्ल्ड सिटीज रिपोर्ट 2020 के अनुसार बांग्लादेश, भारत, पाकिस्तान तथा श्रीलंका में नगरीकरण के संदर्भ में अवरोही क्रम पूछा जा रहा है तो बांग्लादेश 38.2 प्रतिशत, पाकिस्तान सैंतीस पॉइंट दो प्रतिशत और भारत का चौंतीस पॉइंट उन्नीस प्रतिशत, श्रीलंका अठारह पॉइंट सात प्रतिशत। वर्ष 2020 के आंकड़े के अनुसार पूर्व एशिया में सर्वाधिक घनी आबादी वाला देश दक्षिण कोरिया है। वर्तमान वृद्धि दर के अनुमान भारत की शहरी आबादी वर्ष 2030 तक पहुंचने का अनुमान है 575 मिलियन। लोग नगरीय सातत्य के विचार को उस आधार पर विकसित किया गया है जो अध्ययन के लिए मैक्सिको में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि रेडफील्ड तथा सिंगर के विचार में प्राथमिक नगरीकरण की प्रतिक्रिया को प्रक्रिया को विशेषीकृत किया जाता है, वो किया जाता है वृद्ध परंपरा के विकास से।
विश्व जनसंख्या दिवस उस दिन की याद में मनाया जाता है जब विश्व की जनसंख्या पाँच अरब हो गई थी। वह दिन 11 जुलाई उन्नीस सौ सतासी है। विश्व जनसंख्या दिवस की तिथि 11 जुलाई है और विश्व की 50 प्रतिशत जनसंख्या जो है वो संकेंद्रित है 20 डिग्री नॉर्थ तथा 40 डिग्री नॉर्थ अक्षांशों के बीच। अगला है हमारा विश्व में लिंग अनुपात के घटने का डर है लिंग निर्धारण के परीक्षण बढ़ने से। नया जनसंख्या बम का तात्पर्य है तीसरी दुनिया में शीघ्रता से बढ़ रही नगरों की जनसंख्या। 2011 के अंतिम आंकड़े के अनुसार भारत की जनसंख्या विश्व की जनसंख्या का 17.5 प्रतिशत है। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। संयुक्त राष्ट्र आवास वैश्विक मानव बस्ती report UN Habitat global report on human settlement 2009 के अनुसार विगत तीन दशकों में शहरीकरण की सबसे तीव्र वृद्धि दर रही है एशिया क्षेत्र में। विश्व के नगरों की स्थिति पर यूएन हैबिटेट रिपोर्ट के अनुसार उत्पादकता, अनुकूलतम जनसंख्या, जीवन की गुणवत्ता तथा समता में से एक नगरों की समृद्धि निर्धारित करने का आधार नहीं है, वो है अनुकूलन जनसंख्या। अफ्रीका का सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश नाइजीरिया है और विश्व में सर्वाधिक पाँच जनसंख्या वाला देश चीन, भारत, संयुक्त राज्य अमेरिका, इंडोनेशिया और पाकिस्तान है। पूर्व एशिया में सर्वाधिक घनी आबादी वाला देश दक्षिण कोरिया है और विश्व का सर्वाधिक नगरीकृत देश सिंगापुर है। सर्वाधिक नगरीकृत महाद्वीप की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया है और सर्वाधिक नगरीकृत महाद्वीप ऑस्ट्रेलिया है। जनसंख्या वृद्धि का सर्वाधिक प्रतिशत जिस महाद्वीप के देशों में देखा गया है वो अफ्रीका है। एक अनुमान के अनुसार विश्व की सत्तर प्रतिशत आबादी जिस वर्ष तक नगरों में सिमट जाएगी वो है 2050 वर्ष। 2050 में सब नगरों में सिमट कर रह जाएगी, ये अनुमान है। उसके बाद जनसंख्या के घटते हुए क्रम में चीन भारत के बाद आते हैं संयुक्त अरब अमेरिका और इंडोनेशिया। नेक्स्ट है वर्ल्ड पॉपुलेशन प्रोस्पेक्ट्स 2019 के अनुसार जन्म के समय जीवन प्रत्याशा सर्वाधिक है हांगकांग में। जनसंख्या घनत्व सर्वाधिक है एशिया महाद्वीप में। 2011 में जनसंख्या का घनत्व सबसे कम था उत्तरी अमेरिका। कनाडा, फिनलैंड, नॉर्वे, रूस में से जनसंख्या का घनत्व सबसे कम है कनाडा में। चीन, भारत, इंडोनेशिया, संयुक्त राज्य अमेरिका देशों में नगरीय जनसंख्या सर्वाधिक है तो वो है चीन में। वैश्विक स्तर पर सर्वाधिक प्रजनन दर वाला देश नाइजर है और दक्षिण एशिया में वृद्ध जनसंख्या का सर्वाधिक प्रतिशत वाला देश श्रीलंका है। धर्म के आधार पर विश्व की जनसंख्या अवरोही क्रम में ईसाई, मुस्लिम, हिंदू और बौद्ध है।
नेक्स्ट है नीली घाटी, सॉरी नील घाटी तथा जावा द्वीप उच्च जनसंख्या घनत्व होने का प्राथमिक कारण है सघन कृषि। संसार में सर्वाधिक नगरीकृत देश कौन सा है? तो वह है सिंगापुर, मकाऊ आदि। नेक्स्ट है दक्षिण एशिया का सबसे घना बसा देश मालदीव है। दक्षिण एशिया का सबसे घना बसा देश कौन है? मालदीव है। कनाडा, जर्मनी, जापान तथा नॉर्वे में सर्वाधिक आयु संभावित है तो उसमें जापान में सर्वाधिक आयु संभावित है। कथन और कारण दिया है। कथन ए में है कि संसार के दो प्रतिशत लोग अपनी मातृभूमि के बाहर निवास करते हैं और ए तो सही है। आर दिया हुआ है ओशिनिया में प्रवासी लोगों की जनसंख्या प्रतिशत अधिक है, तो दोनों सही है, परंतु आर ए का सही व्याख्या नहीं है। इंडोनेशिया, जापान, फिलीपींस, सिंगापुर देशों में उच्च जनसंख्या वृद्धि दर फिलीपींस की है। संसार का सबसे बड़ा नगरीय समूह टोक्यो योकोहामा है। नेक्स्ट है कथन में कि चीन की जनसंख्या वृद्धि नाटकीय ढंग से धीमी पड़ गई है और कारण है कि एक बच्चा प्रति परिवार नीति के कारण उसकी प्रजनन दर में कमी आई है, तो ए आर दोनों सही है और आर आर जो है एक ही सही व्याख्या है। अगला है एशिया का सबसे बड़ा नगर शंघाई है और एशिया का सबसे नगरीकृत देश कतर है। कथन ए है कि भारत की नगरीय जनसंख्या ब्रिटेन की कुल जनसंख्या से अधिक है और कारण है ब्रिटेन का नगरीकरण स्तर भारत के नगरीकरण स्तर से उच्चतर है, तो ए आर दोनों सही है, परंतु आर जो है एक ही सही व्याख्या नहीं है। एशिया नगर अत्यधिक नगरीकृत है, सही है। उनकी वृद्धि आर्थिक विकास को लाग गई, लांघ गई है, तो ए आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या भी है। आज कुल जनसंख्या में प्रवासी लोगों का प्रतिशत अधिकतम सबसे ज़्यादा है यूएसए में। संसार में न्यूनतम प्रजनन दर पुर्तगाल, बोस्निया तथा मोल्डोवा की है। एशिया में मातृ मृत्यु दर उच्चतम है नेपाल में। विश्व की लगभग 80 प्रतिशत जनसंख्या संरक्षित नहीं है, वो है सामाजिक सुरक्षा द्वारा। विश्व की जैविक विविधता का सर्वोत्तम अनुमान मिलता है। जो लोग साढ़े चार करोड़ जाति जीवित हैं उनमें से सौ दिन सौ प्रतिदिन लुप्त हो जाती है और उनमें से अधिकांश को अज्ञात ही होती है, क्योंकि अब तक अधिक अधिक से अधिक पंद्रह लाख की पहचान ही हुई है। अगला हमारा सांस्कृतिक टॉपिक है, तो इसकी संस्कृति देखते हैं कैसी संस्कृति है यहाँ की। तो हड्डी से निर्मित आभूषण भारत में मध्य पाषाण काल से प्राप्त हुए सराय नहर, सराय नहर राय एवं मदहा से है, मदहा से है। नेक्स्ट है आमरी मेहरगढ़, कोट दीजी, कालीबंगा में से वह पुरातत्व स्थल जहाँ से पाषाण संस्कृति से लेके हड़प्पा सभ्यता तक के सांस्कृतिक अवशेष प्राप्त हुए हैं वो है मेहरगढ़।
भारत में सर्वाधिक शैलचित्र प्राप्त हुआ है भीमबेटका से और गौरिक मृदभांड पात्र जिसे ओशीपी कहते हैं का नामकरण हुआ हस्तिनापुर में। सिंधु घाटी सभ्यता को आर्य से पूर्व ही रखने जाने का महत्वपूर्ण कारक मृदभांड है। हड़प्पा में मिट्टी के बर्तनों पर सामान्यतः उपयोग होता था लाल रंग। नेक्स्ट है मूर्ति पूजा आरंभ माना जाता है पूर्व आर्य सभ्यता से। सिंधु घाटी के लोग पशुपति की पूजा करते थे और सही कालक्रम अगर देखा जाए तो नगर संस्कृति, फिर लोहे का हल, फिर आहत मुद्रा, फिर सोने के सिक्के का निर्माण हुआ था और कुषाण के समय। हड़प्पन संस्कृति के संदर्भ में शैलकृत स्थापत्य के प्रमाण मिले हैं तो धौलावीरा से। ऋग्वेद काल में जनता मुख्यतः विश्वास करती थी बलि एवं कर्मकांड में। नेक्स्ट है संस्कारों की संख्या सोलह हुआ करती थी और महापरिनिर्वाण मंदिर अवस्थित है कुशीनगर में। विश्व में सबसे ऊंचा कहा जाने वाला विश्व शांति स्तूप कहाँ है? बिहार के राजगीर में स्थित है विश्व का सब शांति स्तूप। और हीनयान अवस्था में विशालतम एवं सर्वाधिक विकसित शैलकृत चैत्यगृह स्थित है कार्ले में। नवनालंदा महाविहार विख्यात था पाली अनुसंधान संस्थान के लिए। प्रारंभिक जैन साहित्य जिस भाषा में लिखे गए वो अर्धमगधी, जिसे प्राकृतिक भाषा भी कहते हैं, अर्धमगधी को ही। बराबर की गुफाओं का उपयोग आश्रयगृह के रूप में आजीवकों ने किया था। उत्तर प्रदेश में बौद्ध एवं जैनियों दोनों की प्रसिद्ध तीर्थ स्थल कौशाम्बी है। नेक्स्ट है सही कथन, भारत का सबसे बड़ा बौद्ध मठ अरुणाचल प्रदेश में है और खजुराहो के मंदिर चंदेल राजाओं द्वारा बनाए गए और होयसलेश्वर मंदिर शिव को समर्पित है। नेक्स्ट है श्रवणबेलगोला में गोमतेश्वर की विशाल प्रतिमा स्थापित कराई गई थी किसके द्वारा? चामुंडराय ने। अगला क्वेश्चन है कि अर्धनारीश्वर मूर्ति में आधा शिव और आधा पार्वती का प्रतीक ये है कि देव और उसकी शक्ति का योग। वसुदेव कृष्ण की पूजा सर्वप्रथम प्रारंभ की थी भगवतों ने, भागवतों ने। पुरी में रथ यात्रा निकाली जाती है भगवान जगन्नाथ के सम्मान में। नासिक में कुंभ मेला लगता है गोदावरी नदी के तट पर। प्राचीन भारत में ब्राह्मी, नंदगारी, नंदानगरी, शारदा तथा खरोष्टी में से वह जो लिपि दाईं की से बाईं ओर लिखी जाती है वो खरोष्टी लिपि है जो दाईं से बाईं ओर लिखी जाती है। मौर्य नरेशों ने विकास किया था संस्कृति कला साहित्य का, प्रांतीय विभाजन, हिंदू कुश तक साम्राज्य का। नेक्स्ट है काव्य शैली का प्राचीनतम नमूना मिलता है कठियावरा के रुद्रदामन अभिलेख में। जो कला शैली भारतीय और यूनानी आकृति का सम्मिश्रण है उसे कहते हैं गंधार। वह मूर्ति कला जिसमें सदैव हरित स्थानांतरित चट्टान यानी शिष्ट का प्रयोग मध्यम रूप से होता है वो गंधार मूर्ति कला है। अगला है गुप्त काल में लिखित संस्कृत नाटकों में स्त्री और शूद्र बोले बोलते थे प्राकृत भाषा। शतरंज का खेल उद्भवित है भारत में।
भारत की यात्रा करने वाली चीनी यात्री युआन च्वांग यानी हेनसोंग ने तत्कालीन भारत की सामान्य दशाओं और संस्कृति का वर्णन किया। इस संदर्भ में सही कथन है, जहां तक अपराधों के लिए दंड का प्रश्न है, अग्नि, जल, विष द्वारा सत्य परीक्षा किया जाना ये किसी भी व्यक्ति को निर्दोषिता अथवा दोष के निर्णय के साधन थे। व्यापारियों को नौघाटों और नौकों पर शुल्क देना पड़ता था। अगला है, भारत में सबसे प्राचीन विहार नालंदा है। खजुराहो के मंदिर संबंधित है हिंदू धर्म और जैन धर्म से। भीतरगांव मंदिर, ग्वालियर का तेली मंदिर, कंदारिया महादेव मंदिर तथा ओसिया मंदिर में से वह जिसका शिखर द्रविड़ शैली बना हुआ है, ग्वालियर के तेली मंदिर। नेक्स्ट है, आबू का जैन मंदिर बना है संगमरमर से। एलोवेरा में सॉरी एलोरा में गुफाएं और शैलकृत मंदिर हैं हिंदुओं, बौद्धों और जैनों का। एलोरा में गुफा किसकी है? हिंदू, बौद्ध और जैन, ये तीनों से संबंधित है एलोरा की गुफा। ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा भी गया है। भारतीय शिलावस्तु के इतिहास के संदर्भ में सत्य कथन जो है वो भीमबेटका की गुफा भारत की प्राचीनतम अवशिष्ट शैलकृत गुफाएं हैं। बराबर की शैलकृत गुफाएं सम्राट अशोक द्वारा मूलतः आजीविकों के लिए बनाई गई थी और एलोरा में गुफाएं विभिन्न धर्मों के लिए बनाई गई थी। अजंता की गुफाएं रामायण, महाभारत, जातक कथाएं तथा पंचतंत्र कहानियों से संबंधित है, वो है जातक की कथाएं। अगला है, भित्ति चित्रकला के लिए जाना जाता है अजंता की गुफा लेपाक्षी मंदिर को। कोणार्क का सूर्य मंदिर बनाया था नरसिंह देव वर्मन ने और ये कहाँ है? कर्नाटक में। काला पैगोडा के नाम से जाना जाता है कोणार्क के सूर्य मंदिर को। मोढेरा का सूर्य मंदिर गुजरात में है और भारत में टोटल चार सूर्य मंदिर हैं। लिंगराज मंदिर अवस्थित है भुवनेश्वर में। भुवनेश्वर तथा पुरी के मंदिर निर्मित है नागर शैली में। विष्णु को समर्पित अंकोर वाट मंदिर स्थित है कंबोडिया में। बोरोबुदुर स्तूप स्थित है जावा में। अंकोर वाट मंदिर समूह का निर्माण बारहवीं शताब्दी में करवाया था सूर्यवर्मन द्वितीय ने। द्रविड़ शैली मंदिर में गोपुरम से तात्पर्य है तोरण के ऊपर बने अलंकृत एवं बहुमंजिला भवन। चट्टानों को काटकर महाबलीपुरम तथा मामल्लापुरम का मंदिर बनाया गया पल्लव के द्वारा। द्रौपदी रथ, भीम रथ, अर्जुन रथ, धर्मराज रथ में से वह रथ मंदिर जो छोटा है वो है द्रौपदी रथ। नेक्स्ट है नागर, द्रविड़ और वेसर, ये भारतीय मंदिर वास्तु की तीन मुख्य शैलियां हैं, नागर, द्रविड़ और वेसर शैली। भारत के सांस्कृतिक इतिहास के संदर्भ में पंचायतन शब्द निर्दिष्ट करता है मंदिर रचना की शैली को।
वह मंदिर परिसर जिसमें एक भारी भरकम नंदी की मूर्ति है, जिसे भारत की विशालतम नंदी मूर्ति माना जाता है, वो बृहदेश्वर की मंदिर है। चोल काल में निर्मित नटराज की कांस्य प्रतिमाओं देवाक्रिय प्रायः चतुर्भुज है और यह हड़प्पा सभ्यता से हड़प्पा सभ्यता में मिला था। उसके बाद दक्षिण भारत के विशेषकर चोल युग के स्थापत्य की विश्व में श्रेष्ठतम प्रतिमा रचना माना जाता है नटराज को। मध्यकालीन भारत के सांस्कृतिक इतिहास के संदर्भ में सत्य कथन है, तमिल क्षेत्र के सिद्ध एकेश्वरवादी थे, मूर्ति पूजा की निंदा करते थे, कन्नड़ क्षेत्र के लिंगानुपात लिंग सॉरी लिंगायत पुनर्जन्म के सिद्धांत पर प्रश्न चिन्ह लगाते थे और जाति अतिक्रम को अस्वीकार करते थे। ये मध्यकालीन भारत के सांस्कृतिक इतिहास के संदर्भ में कथन सही है। नेक्स्ट है, वह ऋषि जिसके बारे में कहा जाता है कि उन्होंने दक्षिण भारत का आर्यकरण किया, उन्हें आर्य बनाया, वो अगस्त थे। तुम्हारा अधिकार कर्म पर है, फल की प्राप्ति पर नहीं। यह वाक्य जिस ग्रंथ में है वह ग्रंथ का नाम गीता है। जो यहाँ है वह अन्यत्र भी है, जो यहाँ नहीं है वो कहीं नहीं है, ये महाभारत में लिखा है। सोमपुर महाविहार का निर्माण करवाया था धर्मपाल ने और उस पाल शासक का नाम बताइए जिसने विक्रमशिला विश्वविद्यालय को स्थापित किया था, वो धर्मपाल ही था जिसको अलाउद्दीन खिलजी ने नष्ट करवा दिया था। भोजशाला मंदिर की अधिशासी देवी थी भगवती सरस्वती। भारत में प्रसिद्ध फारसी त्यौहार नौरोज का आरंभ बलबन ने करवाया था। नेक्स्ट है, विजयनगर का प्रसिद्ध राजा हजारा मंदिर निर्मित हुआ था कृष्णदेव राय के शासनकाल में। नई फारसी काव्य शैली सबक ए हिंदी अथवा हिंदुस्तानी शैली के जन्मदाता थे अमीर खुसरो। नेक्स्ट है सही कथन। सही कथन में दिया है कि हिंदू देवी देवताओं तथा मुस्लिम संतों की प्रशंसा में रचित गीतों का संग्रह किताब ए नौरस इब्राहिम आदिल शाह द्वितीय द्वारा लिखा गया था। किताब ए नौरस इब्राहिम आदिल शाह द्वारा लिखा गया था और भारत में कबाली से जाने वाली संगीत शैली के प्रारंभिक रूप से आरंभकर्ता अमीर खुसरो ही थे। ये कथन जो है बिल्कुल सही है। संगीत यंत्र तबला का प्रचलन किया अमीर खुसरो ने। वह स्मारक जिसमें गुंबद है जो संसार के विशालतम गुंबदों से एक है, वो है गोल गुंबद जो बीजापुर में है, बीजापुर कर्नाटक में है। ईस्टर त्यौहार के पीछे ईसाइयों की भावना है, इस दिन ईसा पुनर्जीवित हुए। दिल्ली में स्थित वह ऐतिहासिक स्मारक जो भारतीय तथा फारसी वास्तुकला शैली का उदाहरण है, वो हुमायूं का मकबरा है। नेक्स्ट है, अकबर द्वारा बनाई गई वह इमारत जिसका नक्शा बौद्ध विहार की तरह है, वो है पंचमहल।
मुगल चित्रकला अपनी पराकाष्ठा पर पहुंची जहांगीर के राज्यकाल में। गोविंद महल जो हिंदू वास्तुकला का अति प्रियतम उदाहरण है, स्थित है दंतिया में। हिंदू तथा ईरानी वास्तुकला का सर्वप्रथम समन्वय हमें देखने को मिलता है ताजमहल में। मुगल चित्रकला के विषय में सत्य कथन है दृश्य दृश्य, पशु पक्षी, प्राकृतिक दृश्य तथा दरबारी चित्रण। चित्रकला की मुगल शैली प्रारंभ किया था हुमायूं ने। मुगल चित्रकला ने उन्नति की जहांगीर के शासनकाल में। पहाड़ी school, Rajput school, Mughal school और कांगड़ा स्कूल विभिन्न शैलियों को दर्शाती है, वो है चित्रकला की। अगला क्वेश्चन है हमारा, किशनगढ़ शैली किस कला के लिए प्रसिद्ध है? तो ये चित्रकला के लिए किशनगढ़ जो है प्रसिद्ध है। प्रातःकाल में गाए जाने वाला राग को तोड़ी कहते हैं। तानसेन, बैजू बावरा, गोपाल नायक जैसे संगीतों ने स्वामी हरिदास से प्रशिक्षण प्राप्त किया था। स्वामी हरिदास के अनुयायी ने स्थापित किया था पांच संगीत अर्चना केंद्र। मोडी लिपि का प्रयोग किया था मराठों के विलेखों में। मोडी लिपि मराठों के विलेखों में इसका प्रयोग किया गया है। नेक्स्ट है सही सुमेलित है। तो मधुबनी एक पारंपरिक चित्रकला है बिहार की। सिंध खब्बास सिंधु दर्शन उत्सव जम्मू और कश्मीर का। नेक्स्ट है भारत के सांस्कृतिक इतिहास के संदर्भ में नृत्य एवं नाट्य कला की एक मुद्रा जिसे त्रिभंग कहा जाता है, प्राचीन काल से आज तक भारतीय कलाकारों को अति प्रिय रही है। इस मुद्रा को सर्वोत्तम रूप से वर्णित करता है। एक पांव मोड़ा जाता है और देह थोड़ी किंतु विपरीत दिशा में कटी एवं ग्रीवा पर वक्र की जाती है। अगला क्वेश्चन, नासिक, हरिद्वार, प्रयाग तथा वाराणसी से कुंभ मेले का आयोजन नहीं होता है, वो है वाराणसी में। स्थान समूह जहां पर बारहवें वर्ष कुंभ मेला आयोजित होता है वो प्रयाग, हरिद्वार, उज्जैन, नासिक, ये चार जगह है। उसके बाद सही सुमेलित है। बिहू असम का त्यौहार है, ओनम केरल में मनाया जाता है, पोंगल तमिलनाडु में, बैसाखी पंजाब में। दक्षिण भारत का त्यौहार ओनम का संबंध महाबली से है। ढोल यात्रा, ओनम, पोंगल, विश्वकर्मा पूजा त्योहारों में से अतापु संबंधित है ओनम त्योहार से। तमाशा संगीत नाटक का प्रसिद्ध लोक स्वरूप है और यह संबंधित है महाराष्ट्र से। नेक्स्ट है अमरनाथ, जगन्नाथ, केदारनाथ और विश्वनाथ में से उस देवनाथ का नाम नाम जिसमें मुख्य देवता अन्य तीन से भिन्न है वो है जगन्नाथ। आदि शंकरा द्वारा स्थापित चार मठ है, जोशी मठ, द्वारिका, पुरी, श्रृंगेरी। ये चार मठ जो है शंकराचार्य के द्वारा स्थापित मठ हैं।
आदि शंकराचार्य। भारत में अनेक तीर्थयात्री श्रीशैलम की यात्रा करते हैं, जो द्वादश ज्योतिर्लिंगों में से एक है, वो अवस्थित है आंध्र प्रदेश में, आंध्र प्रदेश में कुरनूल के निकट। बौद्ध स्थल ताबो मठ अवस्थित है हिमाचल प्रदेश में। लोसांग एक उत्सव है जो मनाया जाता है सिक्किम में। चपचार कूट त्यौहार मनाया जाता है मिजोरम में। इजितमा त्यौहार मेला मनाया जाता है भोपाल में। महाभारत के नायक अर्जुन के पितामह थे विचित्रवीर्य। काबा है मुस्लिम पवित्र स्थल। यहूदियों का पूजा स्थल सिनेगांग कहलाता है। संस्कृत की प्रथम विश्वविद्यालय पीठ की स्थापना सर्वप्रथम फ्रांस में हुई थी। चुंबकीय दिशा सूचक यंत्र का सर्वप्रथम संदर्भ मिलता है जवामिउल हिकायत में। विद्यासागर मंदिर कर्नाटक में है। राजरानी मंदिर उड़ीसा में है। कंदारिया महादेव मंदिर मध्य प्रदेश में है और भीमेश्वर मंदिर आंध्र प्रदेश में है। सही सुमेलित है टाबो मठ और मंदिर संकुल स्पीति घाटी। अलची मंदिर संकुल लद्दाख में। चित्रगुप्त स्वामी मंदिर जिसे चित्रगुप्त का एकमात्र मंदिर माना जाता है स्थित है काजी में। उस स्थान का नाम जहां गीतकार श्री त्यागराज के सम्मान में नियमित रूप से त्यागराज आराधना त्यौहार मनाया गया, तंजावुर। सोफिया कलाम जो एक प्रकार की भक्ति संगीत है, विशेषता है कश्मीर की। मीमांस दर्शन के अनुसार मुक्ति संभव है कर्म से। ईश्वर की पूजा जागर पद्धति प्रमुख होती है उत्तराखंड में। जागर पद्धति प्रमुखता होती है कहाँ? उत्तराखंड में। रथ यात्रा महोत्सव पुरी में मनाया जाता है। उसके बाद है सुमेल। सुमेल मधुमिता रावत उड़ीसी नृत्यांगना है। इंदिरा चक्रवर्ती पोषाहार वैज्ञानिक है। मीरा भाटिया विधिवेता है। साध्वी साधना जैन धर्म की साध्वी हैं। सुमेलित है भजन सोपोरी, ये सत्तूर से उत्कृष्ट कलाकार हैं। बिरजू महाराज कथक नर्तक थे जिनकी हाल ही में मृत्यु हो गई है और इससे कल के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा भी गया है। प्रियदर्शनी गोविंद भारतनाट्यम नर्तक है। टीवी गोपाल कृष्णन मृदंगम के उत्कृष्ट कलाकार हैं। प्रसिद्ध वादक अल्लाह रखा संबंधित हैं तबला से। सही सुमेलित है देबू चौधरी सितार वादक हैं। अजमत अली खां सरोद, पन्नालाल घोष बांसुरी वादक, याहूदी मेनुहीन वायलिन बजाते हैं। उसके बाद है काव्य भक्ति के रूप में उर्दू का प्रयोग करने वाला पहला लेखक अमीर खुसरो ही था। शास्त्रीय संगीत पर प्रसिद्ध रचना राधा गोविंद संगीत सार के रचयिता थे सवाई प्रताप सिंह। सदियों से भारत में जीवित रही एक प्रमुख परंपरा ध्रुपद के संदर्भ में सही है। ध्रुपद प्रमुखतः भक्ति और अध्यात्म का संगीत है। ध्रुपद आलाप मंत्रों से एक संस्कृत अक्षरों पर आधारित है। उसके बाद है उमाकांत और रमाकांत गुंडेजा बंधु है ध्रुपद गायक के। राग कल्पद्रुम से रचयिता हैं कृष्णानंद व्यास। वह राग जो सुप्रभात के समय गाया जाता है तोड़ी कहलाता है।
चक्यार कुथु नृत्य, चक्यार कुथु नृत्य के विषय में सही है, यह चक्यार जाति द्वारा किया जाता है। मियाबू संगीत वाद्य है और इसका नाट्य रूप कुथाम्बलम है। पंडित भीमसेन जोशी संबंधित है संगीत से। प्रसिद्ध शास्त्रीय गायक भीमसेन जोशी संबंधित है किराना घराने से। सही सुमेलित है। कलामंडलम छेमती ये मोहिनीअट्टम है। कोटकलम शिवरामन ये कथकली से हैं। लक्ष्मी विश्वनाथन भारतनाट्यम से संबंधित हैं और एन माधवी देवी ये मणिपुरी से संबंधित है। और नेक्स्ट इसका एक, इसमें जो है दो पेज और बच जाएगा, इसे हम कल करवा देंगे, इस पार्ट में नहीं हो पाएगा, वीडियो लंबा हो जाएगा। और उसके बाद कृषि टॉपिक सब स्टार्ट होगा, तो कृषि और इसका जो कुछ पार्ट बच जाएगा वो हम कल दोनों इसमें कंप्लीट करवाएंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।